दोस्तों, अगर आप महेंद्र सिंह धोनी को एक बेहतरीन कप्तान मानते हो तो हमारे वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, हैदराबाद के खिलाफ मैच के आखिरी पलों में एमएस धोनी और ऑन फील्ड अंपायर के बीच बहस हुई। दोस्तों, कुछ ऐसा हुआ कि एसआरएच की बल्लेबाजी के अट्ठारहवें ओवर में ड्वाइन प्रेटोरियस ने निकोलस पूरन को स्टंप के काफी बाहर गेंद फेंकी, जिसे अंपायर ने तुरंत वाइड बॉल दे दिया। लेकिन फिर एमएस धोनी भी अंपायर के पास पहुंचे और अंपायर से यह बात कही कि जब गेंद फेंकी गई तो बल्लेबाज का पैर भी ऑफ स्टंप के बाहर था, लेकिन अंपायर ने धोनी की बात नहीं मानी और फिर इसी वजह से एमएस धोनी और अंपायर के बीच बहस छिड़ गई, जिसके बाद एमएस धोनी अंपायर पर गुस्सा करते नजर आए। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि MS Dhoni Chennai Super Kings की कप्तानी को छोड़कर गलत किया है और MS Dhoni Chennai Super Kings की कप्तानी में वापसी कर पाएगी? कमेंट करके जरूर बताइएगा।